आप देख पा रहे हैं मेरे लेप्टॉप की स्क्रीन में कुछ प्रोब्लम आ रही है इस पे लिखा हुआ है चूज एन ऑपरेटिंग सिस्टम और नीचे दो ओप्शन दिये हुए हैं और दोनों पे लिखा हुआ है विंडोस टेन और वॉल्यूम फोर समसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि यह प्रोब्लम कैसे हुई अगर आपके लेप्टॉप यह कंप्यूटर में ऐसी प्रोब्लम आ गई है तो घवरानी की कोई बात नहीं है इस प्रोब्लम का सेल्यूशन आज की इस वीडियो में आपको मिल जाएगा और हम लोग साथ ही साथ इस प्रोब्ल कि और साहरे के साहरे अपलिकेशन जो है डाउनलोड हो गये और जब यह इस प्रोसेस चल रहा था इस लाप में तब जो है हमने बीच में इसको बंद कर दिया जो कि इस तो हमने क्या किया बीच में इसको बंद कर दिया है अब हम दो इसको solve करने की कोसिज करते हैं और इसको solve करते हैं ठीक है तो सबसे पहले आप देख पा रहे है यह हमरे laptop की स्क्रीन है इसके सबसे नीचे आप देख पा रहे हैं एक नीचे option कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर देख पा रहे है चेंच डिफॉल्ट और चूज अदर option ठीक है तो चलिए हम इसको क्या करते हैं इस पर सिलेट करते हैं इस पर कुछ करते हैं एंद करते हैं तो देखिए वह ही goth है औगे चिज तो ही जो है दुबार आगे हुए हम लोग बैप करते हैं और बैप करने के बाद यहां जूज यह deriv पर क्लिक करते हैं और यहां पर लिखा हुआ है एक्जिट एंड कॉंटिन्यू टू विंडो स्टोन और वोल्यूम फोर ठीक है चलिए हम इसको इसके उपर क्लिक करते हैं और अब आप देख पा रहे हैं यह हमारी जो कंप्यूटर स्क्रीन है यह दुबारा से चालू हो रही ह चलिए अब हम थोड़ा टाइम लेगा तो इसका वेट करते हैं आप देख पा रहे हैं यह हमारा जो लैप्टॉप है यह स्टार्ट होना चालू हो गया है ठीक है तो चलिए वेट करते हैं कि रिशेट इस पीसी का ओप्शन आ चुका है और इसके नीचे कुछ दो ओप्शन दिखे हुए हैं दिये हुए हैं और इस पे लिखाओ यूर पीसी हैस मोर दैन ओंड्राइब दिवांट टूरीमुव अलफ़ा फ्रों अल ड्राइब ठीक है तो इस पे हम लोग क्या करते हैं ओनली दड्राइब विंडोज इंस्टॉल इसको क्या करते हैं हम लोग इस पे जो है क्लिक करते हैं जैस्ट रिमूव माइफाइल्स फुली क्लीन कर देते हैं ठीक है फुली क्लीन कर देते हैं चली लुक लाइक सिस्टोम और प्रोसेस तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारा पीसी एकदम रेडी हो चुका है thanks for watching this video I hope you like this video thank you